तो आज के लेक्चर में हम पिछले लेक्चर में जो B और T सेल सिग्नलिंग के जो मेंन कॉंसेप्स हमने डिसकस किये थे उनको थोड़ा और डिटेल में समझेगे सबस्कार मेरा नामेर अरुबिंदर सियाद मैंने मिशिगन स्टेट इनिवेसिटी से पायोगिमिस्ट्री और मॉलिकुलर बायोजी में पिच्डी की है और आज ये इम्मुनोलोजी सीरीज का स्तानवा लेक्चर है अगर आपको इस सीरीज के पिछले लेक्चर्स देखने हैं तो आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिये लिए लिंक को चेक कर सकते हैं आज मैं जब पी कोई कंसेप्ट डिसकस करूँगा तो बताना जाता हूं कि साथ में टेक्सबूक से ली हुई एक इमेज भी दिखाऊंगा ताकि आपको जो कंसेप्ट है वो अच्छी दरह से समझ में आजाए यह इमेजेज आप किसी की स्टैंडर्ड इम्मुनॉलजी टेक्स्ट बुक जैसे की रॉइट है क्यू भी है जैनवे अबास इनमें देख सकते हैं कोई जाला फर्क नहीं है तो पहले बात करते हैं B-cell receptor और B-cell signaling की तो antigen recognition से पहले जो B-cell की surface पे जो receptors होते हैं वो हैं जैसे हमने पहले डिसकस किया immunoglobulin M और immunoglobulin D इसमें immunoglobulin D जो है वो signaling में कोई काम नहीं करता है तो हम immunoglobulin M, IgM पे focus करेंगे B-cell receptor के दो parts होते हैं एक recognition वाला part और एक signaling वाला part हमने पहले जी इसको discuss किया है कि जो recognition है वो B-cell receptor करता है antigen को recognize करने का काम और जो signaling है वो Ig-alpha, Ig-beta नावके core receptor करते हैं तो antigen binding से BCR जो B-cell receptor है उसमें एक conformational change आलता है उसकी shape change हो जाती है और इससे कई सारे B-cell receptors जो हैं cluster हो जाते हैं इकटे हो जाते हैं और इसको BCR cross linking भी कहते हैं तो इस BCR cross linking के बाद ये cluster हो जाती है तो उसके बाद lin, fine और bulk नाम के सार्क टैलोसीन काईडेस जो हैं वो इनके पास आ जाते हैं और जो lin है L-Y-N वो Ig-alpha, Ig-beta के जो items हैं उनको phosphorrelated कर देता है ये phosphorrelated items blink नाम के adapter protein और psych नाम पर टैलोसीन काईडेस है उसके लिए landing site का करते हैं तो ये आपके यहां पर bind करते हैं psych जो है वो blink को phosphorrelated करता है वो kinase है तो phosphorrelated करेगा और साथ ही BCAP और CD19 नाम के proteins को भी phosphorrelated करता है इस step से जो PI3 kinase ये cell membrane पर आ जाता है तो cell membrane के बिलकुल साथ attach हो जाता है और उसके बाद psych और BTK, Bruton's Tyrosine Kinase ये phospholipase C को phosphorrelated करके activate कर देते हैं इससे जैसे हमने पहले डिसकस किया था कि calcium ions release हो जाते हैं, gelmodulin और cancer neuron ये activate होते हैं और जो N fat, transcription factor है ये nucleus के इंदर चला जाता है साथ ही जो diacide glycerol है वो membrane में ही रहता है और protein kinase C एक और kinase है इसको bind करता है और इसससे MF kappa B activate होता है जैसा हमने official lecture में discuss किया था PI3 kinase जो है वो PIP2 को phosphorylate करके PIP3 में convert कर देता है PIP3 आगे जाकर PDK1 protein dependent kinase 1 और ACT नाम के proteins को साथ लेका राता है तो इस process को ये साथ लेके आने वाले process को हम recruitment भी कहते हैं आप text books makes को देख सकते है PDK1 जो है वो ACT को phosphorylate करता है और जो ACT protein है वो cell death को promote करते हैं जो proteins उनको हम pro apoptotic proteins कहते हैं BACs और BAD इनको inactivate कर देता है तो cell death को जो promote कर रहे है उसको inactivate कर रहे है तो automatically cell survival और cell division जो है वो promote हो जाती है इसके साथ ही map kinase जो है वो pathway भी activate हो जाता है इसमें पहले grub 2 नाम का जो protein है वो blink के साथ अपैच होता है फिर son of sevenless नाम का जेफ जो है वो wind करता है जैसे हमने पिछले description में डिसकस किया था इससे rass protein activate हो जाता है और इसके साथ ही एक और rass के साथ ही similar protein है rack वो web नाम के जेफ के साथ अपैच होके उसे भी activate करता है तो यहां पे एक synergistic action देखने को मिलता है हमें rass और rack मिलके pathway को activate कर रहे हैं तो यह हुआ B cell receptor signal इसके अलावा BCR गो और poor receptor भी signaling करते हैं और उसकी जो signaling है उसको activate करने में help करते हैं जैसे antigens जो है कई बार complement pathway के C3D component को bind कर लेते हैं B cells में CD21 या complement receptor 2 नाम का poor receptor होता है इसकी binding से जो item है उनकी phosphorylation हो जाती है और पूरा signaling pathway जो है वो चल पड़ता है तो यह हुई बात B cell signaling की और BCRs की इनमें क्या rule है इनका तो अब हम करते हैं डिसकस T cell signaling को तो majority जो T cell receptors हैं जैसे हमने पहले भी डिसकस किया था कि वो alpha, beta type A T cell receptors होते हैं gamma, delta 5% होते हैं यह 95% होते हैं इनका जो structure है वो BCRs B cell receptors से काफी मिलता ही होता है यहां भी T cell receptor में आपको variable domain मिलता है और इसमें तीन hyper variable regions होते हैं यह जो हमने B cell receptor में complementarity determining region या CDRs देखे दे वैसे ही हुने BCRs की तरफ प्रोटी से receptors हैं उनकी भी Cytoplasmic tails काफी छोटी होती हैं और signaling के लिए इन्हें CD3 protein जो complex है उसका सहारा यह पड़ता है CD3 complex में 3 dimers होते हैं मतलब 2-2 protein मिलके एक complex बना रहे हैं तो यह है delta epsilon, gamma epsilon और zeta zeta इन सभी proteins की जो cytoplasmic tails हैं उनमें ITAM motif होते हैं जो phosphorylate होते हैं T cells के दो और important core receptors होते हैं CD4 और CD8 इनमें CD4 जो है वो helper T cells में पाया जाता है और CD8 जो है वो killer T cells में पाया जाता है CD4 जो है वो monomeric होता है और जो CD8 protein है वो heterodimer होता है वो दो अलग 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 proteins मिलके एक उसमें help करते हैं लेकिन CD4 और CD8 जो है वो naive T cell को activate नहीं कर सकते हैं यह बहुत important बात है इसके लिए T cell receptor और CD28 O receptor को साथ में stimulate करने की जुरूर है पिछले lecture में हमने discuss किया था कि जो T cells है उनमें LCK नाम का tylosine kinase होता है यह T cell signaling में activate होने वाला पहला tylosine kinase है नॉर्मली जो लख है LCK protein यह CD4 यह CD8 के साथ attached होता है यह phosphorylate होता है उसका ही और inactive होता है तो phosphorylated जो इसकी state है वो inactive है antigen recognition के बाद क्या होता है कि जो PCR clustering हो जाती है just like BCR clustering गठे हो जाते हैं कई T cell receptors इससे जो लख है वो CD45 नाम के एक टायोसीन phosphatase उसको उसके साथ attached हो जाता है और यह phosphatase है तो phosphat remove करने का काम करता है तो जाहिर सी बात है जो ZAP70 नाम का एक टायोसीन काइनेज है वो CD3 की जो zeta chains है दो zeta chains उनके साथ attach हो जाता है जो ZAP70 protein है वो slip76, LAT और phospholipase C इन तीनों को phosphorrelate करता है और ITK नाम का एक और काइनेज PLC को दुबारा phosphorrelate करता है तो double phosphorrelation हो रही है यहां पर PLC जो है वो PIP2 को जैसे हमने पहले डिसकस किया IP3 और DAG में तोड़ देता है IP3 NFAT को activate करता है तो यह NFAT pathway activate हो गया जो diacel cristalod है वो NF-kappa B pathway जो है उसको activate करता है वो भी हमने डिसकस किया है और finally जो RAS pathway है वो भी activate हो जाता है और इन सभी जो processes है उनका end result यह होता है कि AP1 जो phos और jun से मिलके बंद बनता है protein transcription factor यह activate हो जाता है और ultimately cytokine के जो genes है वो activate हो जाते हैं और cytokine secretion शुद हो जाता है इससे immune system की जो signaling है उस पर काफी effect पड़ता है तो cytokine कैसे काम करते हैं यह हम एक पिछले lecture में अच्छी तरह discuss कर चुके हैं आप उस lecture को दुबारा देख सकते हैं अगर आपको पी doubt हो तो आज के lecture में हमने B और T cell signaling को detail में discuss किया है मुझे उमीद है कि आपको आज का lecture जो है वो useful लगा होगा अगर आपको कोई भी doubt या question है तो comments में जरूर पुछिए अगले lecture में हम B cell की जो development है और differentiation है उसको detail में discuss करें तो जबदी ही मिलते हैं अगले lecture Thank you